हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी। आइए हम अपनी एक्सरसाइज को कंटिन्यू करते हैं। Exercise 12.1 question number second. Statement हमारे पास क्या गिवन है? A vessel is in a form of an hollow hemisphere mounted by a hollow cylinder. हमारे पास कोई भी एक वेसल है जो एक हेमिस्फीयर की फॉर्म में है और इसके ऊपर हमारे पास क्या है, एक सिलेंडर रखा हुआ है। देखिए ये हमारे पास कोई भी हेमिस्फीयर है, इसके ऊपर हमारे पास क्या है, एक cylinder. The radius of hemisphere is 14 centimetre. ये जो हेमिस्फीयर है इसका जो रेडियस है वो हमारे पास क्या गिवन है, नहीं डायमीटर हमारे पास क्या गिवन है, 14 centimetre. And the total height of vessel is 13 centimetre. और इस पूरी वेसल की हमारे पास हाइट क्या गिवन है, 13 सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना है, find the inner surface area of vessel. अब देखिए ये हमारे पास कोई भी हेमिस्फीयर है, उसके ऊपर हमारे पास क्या है, एक सिलेंडर है, ठीक है। इस पूरी वेसल की हमारे पास हाइट क्या गिवन है क्वेश्चन में, 13 सेंटीमीटर, ठीक है, इस पूरी वेसल की हाइट। और इस हेमिस्फीयर का डायमीटर हमारे पास क्या गिवन है, 14 सेंटीमीटर। सबसे पहले हम लिखते हैं हमारे पास क्या गिवन है, डायमीटर ऑफ हेमिस्फीयर। क्वेश्चन में क्या गिवन है, डायमीटर 14 सेंटीमीटर। अब देखिए हमारे पास डायमीटर गिवन है तो डायमीटर से हम रेडियस निकाल सकते हैं, क्योंकि रेडियस हमारे पास क्या होता है, डायमीटर का हाफ। तो रेडियस हमारे पास क्या हो जाएगा, डायमीटर का हाफ, ठीक है। अब देखिए डायमीटर हमारे पास क्या है, 14 सेंटीमीटर, तो 14 सेंटीमीटर का हाफ कर देंगे हम, टू सेवन जा, तो जो रेडियस है वो हमारे पास क्या आ जाएगा, 7 सेंटीमीटर। ये जो रेडियस है यहां से लेके यहां तक, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, 7 सेंटीमीटर, ठीक है। ये टोटल डायमीटर हमारे पास क्या गिवन है, 14 सेंटीमीटर। अब देखिए ये रेडियस है तो ये वाला भी हमारे पास क्या हो जाएगा, सेंटर से आउटर मोस्ट पॉइंट, तो ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा, रेडियस हो जाएगा। और रेडियस हमारे पास क्या गिवन है, 7 सेंटीमीटर। दैट मीन्स यहां से लेके यहां तक ये हाइट हमारे पास क्या हो जाएगी, 7 सेंटीमीटर। ये पूरी हाइट वेसल की 13 है और इस हेमिस्फीयर का जो रेडियस है, इसका जो रेडियस है वही इसकी हाइट बन रहा है, वो हमारे पास क्या है, 7 सेंटीमीटर। तो इस सिलेंडर की हाइट हमारे पास कैसे निकाल लेंगे हम, अगर पूरी वेसल के हाइट में से अगर हम इस हेमिस्फीयर की हाइट को माइनस कर दें तो हम आसानी से इस सिलेंडर की हाइट निकाल सकते हैं। देखिए हाइट ऑफ सिलेंडर क्या हो जाएगी, टोटल हाइट ऑफ वेसल में से height of vessel minus height of hemisphere या फिर रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर, कुछ भी लिख सकते हैं, रेडियस या फिर हाइट of hemisphere. ठीक है, यहाँ तक आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइए। अब देखिए टोटल हाइट इस वेसल की हमारे पास क्या गिवन है क्वेश्चन में, 13, और इसकी जो हेमिस्फीयर है इसकी हाइट हमने क्या निकाल लिया है, 7 माइनस 7, 13 माइनस 7 हमारे पास क्या हो जाएगा, 6 सेंटीमीटर। दैट मीन्स ये जो सिलेंडर है इसकी जो यहाँ से लेके यहाँ तक जो हाइट है वो हमारे पास क्या हो जाएगी, 6 सेंटीमीटर। ठीक है बच्चों, अब हमें क्या निकालना है, inner surface area of vessel. अब देखिए इस वेसल का inner surface area, inner surface area से आप क्या समझते हैं, यहाँ पे क्या बोला, इनर सरफेस एरिया मतलब अंदर अंदर वाला, अंदर अंदर वाला है तो इसका मतलब किसकी बात हो रही है, कर्व्ड सरफेस एरिया की बात हो रही है। तो हमारे पास क्या हो जाएगा, इनर सरफेस एरिया इस सिलेंडर का प्लस इनर सरफेस एरिया इस हेमिस्फीयर का, तभी हम इस पूरी वेसल का इनर सरफेस एरिया निकाल सकते हैं। तो inner surface area of cylinder plus inner surface area of hemisphere. ठीक है बच्चों, अब देखिए इनर सरफेस एरिया यानी कर्व्ड सरफेस एरिया सिलेंडर का हमारे पास क्या होता है, 2 पाई आर एच प्लस हेमिस्फीयर का कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, 2 पाई आर स्क्वायर. ठीक है, अब देखिए यहाँ से कॉमन हमारे पास क्या आ रहा है, 2 पाई आर हम कॉमन निकाल सकते हैं, 2 पाई आर, अंदर क्या यहाँ पे बच गया एच, और यहाँ पे हमारे पास क्या बच गया अंदर आर. ठीक है, अब हमारे पास आर की वैल्यू भी हमें पता है, एच की वैल्यू भी हमें पता है और पाई की वैल्यू भी हम जानते हैं। जस्ट हमें वैल्यू रखनी है और हम आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए 2 इंटू में पाई हमारे पास क्या है, 22 अपॉन सेवन इंटू रेडियस, रेडियस हमारे पास क्या है 7, जो ये वाला रेडियस है 7, ये इस सिलेंडर का भी रेडियस है और इस हेमिस्फीयर का भी रेडियस है, तो 7 ब्रैकेट हाइट, हाइट हमारे पास क्या है 6, हमने क्या निकाल लिया सिलेंडर की हाइट 6 प्लस रेडियस, रेडियस हमारे पास क्या है 7। ठीक है, 7 से 7 कैंसिल, 2 के 22 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो 44 इंटू में 6 प्लस 7 13 इंटू में 13। अब देखिए 44 को 13 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा 572। ठीक है, और एरिया किसके अंदर होता है, स्क्वायर के अंदर। यूनिट हमारे पास क्या चल रही है सेंटीमीटर, तो यूनिट हमारे पास क्या हो जाएगी सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारे पास क्या हो जाएगा इनर सरफेस एरिया इस वेसल का। ठीक है बच्चों, अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए और अपनी निहान क्लासेस को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.